हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे सन 2018 से लेकर सन 2021 के बीच NTA द्वारा पूछे गए कथा साहित्य से संबंधित प्रश्नों के ऊपर। कथा साहित्य जब कहा जा रहा है तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कहानी और प्लस उपन्यास, इन दोनों विधाओं को आधार बनाकर अभी तक यानी कि 2018 से लेकर 21 तक के पूछे गए सवालों को हमने एक जगह कलेक्ट किया है। तो उससे आपको एक आइडिया लगेगा कि कहानी और उपन्यास से संबंधित किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। और इसी पैटर्न पर हमने अलग-अलग दृष्टिकोणों से भी वीडियो लेक्चर अपलोड किया था, आप उसे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि UGC NET इकाई 1 से लेकर 10 नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें अपलोड किया गया है। तो हम देखते हैं कि कहानी और उपन्यास से संबंधित कौन-कौन से प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं। पहला इसमें प्रश्न आप देख रहे हैं कि पूछा गया है कि मुरारी और नरगिस के प्रेम पर आधारित उपन्यास है। ऑप्शन दिया गया आदर्श दंपति, चंद हसीनों के खतून, पाप और पुण्य, सत्याग्रह। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है, चंद हसीनों के खतून उपन्यास में मुरारी और नरगिस के प्रेम को आधार बनाया गया। दूसरा प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि तपेदिक के मरीज, तपेदिक की मरीज मन्नू की कथा किस कहानी में चित्रित है। ऑप्शन दिया गया है सुहागिने, बादलों के घेरे, जिंदगी और गुलाब, मैं हार गई। तो इसका जो सही जवाब है कि तपेदिक की मरीज मन्नू की कथा बादलों के घेरे कहानी में चित्रित है। अगले क्वेश्चन पे बात करें, क्वेश्चन नंबर 3 पर, तो उसका प्रश्न है कि राही मासूम रज़ा के द्वारा रचित उपन्यास नहीं है। राही मासूम रज़ा जिन्होंने कि आधा गांव नामक उपन्यास लिखा था, जो कि गाजीपुर की पृष्ठभूमि पर आधारित है। और हमें इस प्रश्न के अनुसार बताना है कि कौन सा उनका उपन्यास नहीं है। टोपी शुक्ला, दिल एक सादा कागज, समर शेष है, कटरा भी आरजू। तो आपने देखा ऑप्शन में समर शेष नाम का जो उपन्यास दिया गया है ये राही मासूम रज़ा का नहीं है। बाकी तीनों जो उपन्यास हैं वो राही मासूम रज़ा द्वारा लिखे गए हैं। अगले क्वेश्चन पे बात करें, अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित हिंदी उपन्यास है। ऑप्शन दिया गया वे दिन, रुकोगी नहीं राधिका, सात नदियां एक समुंदर, उस शहर तक। और इस प्रश्न पर कूट भी दिए गए हैं, उन कूट के आधार पर हमें बताना है कि कौन सा इसमें ऑप्शन सही है। तो पहला ऑप्शन दिया गया है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पहला, दूसरा, तीसरा, पहला, तीसरा, चौथा और तीसरा और चौथा। तो इस तरीके से इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है कि इसमें पहला, दूसरा और तीसरा जो नाम दिया गया है वे सभी उपन्यास विदेशी पृष्ठभूमि पर लिखे गए हैं, जिसमें कि वे दिन, रुकोगी नहीं राधिका, सात नदियाँ एक समुंदर नाम का उपन्यास विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित है।
अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जो कि पूछा गया है, देश विभाजन के प्रसंग पर आधारित उपन्यास हैं। झूठा सच, तमस, कितने पाकिस्तान, छोटे छोटे महायुद्ध। और ये भी प्रश्न कूट पर आधारित है, यानी कि नीचे चार कूट दिए गए हैं, उन कूट के आधार पर हमें बताना है कि कौन सा इसमें सही जवाब है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है कि पहला और दूसरा जो नाम दिया गया है यानी कि झूठा सच और तमस, ये दोनों उपन्यास देश विभाजन के प्रसंग पर आधारित हैं। अगले क्वेश्चन पर बात करें तो अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि जैनेन्द्र की कहानियों के पात्र हैं। जैनेन्द्र की कहानियों के पात्र कौन-कौन हैं? ऑप्शन दिया गया है शमशेर, जुलेखा, वेंजिलो, ईश्वरचंद। और ये भी प्रश्न कूट पर आधारित है, तो अलग-अलग कूट दिए गए हैं और इन कूटों के आधार पर सही जवाब है पहला, दूसरा और तीसरा जो नाम दिया गया है वो जैनेन्द्र के कहानियों के पात्र हैं, यानी कि शमशेर, जुलेखा और वेंजिलो नाम के पात्र जैनेन्द्र की कहानियों में आए हुए हैं। तो इस तरीके से इसका जो सही जवाब है पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगले क्वेश्चन पे बात करें, अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस उपन्यास में राम और काम का द्वंद्व चित्रित हुआ है? किस उपन्यास में राम और काम का द्वंद्व चित्रित हुआ है? ऑप्शन दिया गया है अमृत और विष, खंजन नयन, मानस का हंस, नाच्यो बहुत गोपाल। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन तीसरा है, मानस का हंस में राम और काम का द्वंद्व चित्रित हुआ है। अगला प्रश्न है जो कि कोटेशन के तौर पर पूछा गया है कि कहानी इतिवृत्त ही तो है, यानी उसमें स्थिति से स्थित्यंतर अर्थात जीवन गति होनी चाहिए, काल का कुछ स्पंदन, कुछ तनाव अनुभव हो, वही तो कहानी का रस है। कहानी के विषय में उपयुक्त विचार किस लेखक के हैं? ऑप्शन दिया गया है जैनेन्द्र कुमार, राजेंद्र यादव, यशपाल, इलाचंद जोशी। तो इसका जो सही जवाब है कि जैनेन्द्र कुमार ने इस कोटेशन को कहा है कि कहानी इतिवृत्त ही तो है। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि यशपाल के उपन्यास झूठा सच में दौलत राम आज़ाद किस राजनीतिक दल का सदस्य था? Congress, communist party, Muslim League, Jansangh. तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है कि झूठा सच में दौलत राम आज़ाद कम्युनिस्ट पार्टी दल से जुड़ा हुआ था। तो आप सभी अगर उपन्यास को अच्छे से पढ़े होंगे तो तुरंत आपके दिमाग में ये आंसर आ भी गया होगा। अगला प्रश्न है, यही सच है कि कहानीकार कौन है? कृष्णा सोबती, उषा प्रियंवदा, मन्नू भंडारी, मृदुला गर्ग। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन तीसरा है कि यही सच मन्नू भंडारी द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न है जो कि कोटेशन दिया गया है कि अगर प्रेम खूंखार शेर है तो मैं उससे दूर ही रहूँगी, मैंने तो उसे गाय ही समझ रखा था, मैं प्रेम को संदेह के ऊपर समझती हूँ, वह देह की वस्तु नहीं आत्मा की वस्तु है, संदेह का वहाँ जरा भी स्थान नहीं और हिंसा तो संदेह का ही परिणाम है, वह संपूर्ण आत्मसमर्पण है। ये पंक्तियाँ गोदान उपन्यास में किस पात्र द्वारा कही गई हैं? ऑप्शन दिया गया है गोविंदी, सोना, सीलिया, मालती। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन चौथा है कि मालती द्वारा ये सारे वाक्य कहे गए हैं, सारे कथन हैं। हो सकता है कि आगामी परीक्षाओं में इसमें से कुछ कोटेशन, कुछ वाक्यों को काट कर भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से क्या तमस उपन्यास में सांप्रदायिक भावना के निर्माण में सहायक नहीं है? यानी कि तमस उपन्यास जो बढ़िया से पढ़ा रहेगा वो तुरंत इस प्रश्न को अच्छे से सॉल्व कर देगा कि कौन सा इसमें सांप्रदायिक भावना के निर्माण में सहायक नहीं है। सांप्रदायिक पूर्वाग्रह, विभिन्न संप्रदायों का एक स्थान पर वास, वर्गीय पूर्वाग्रह, अतीत की गौरव गाथाएं। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन दूसरा है कि विभिन्न संप्रदायों का एक स्थान पर वास जो बात कही गई है वो सांप्रदायिक भावना के निर्माण में सहायक नहीं है। अगला प्रश्न है, तीसरी कसम कहानी में गाड़ीवान ने कौन सा सामान न लादने की कसम नहीं खाई थी? तीसरी कसम कहानी जो कि रेणु द्वारा लिखी गई है और इसमें हमें बताना है कि कौन सी कसम गाड़ीवान यानी कि हीरामन नहीं खाया था। कंपनी की औरत, दुल्हन की डोली, चोर बाजारी का सामान, बांस। तो इसमें जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है कि दुल्हन की डोली न लादने की कसम उसने नहीं खाया था। बाकी कंपनी की औरत नहीं बैठाएगा, चोर बाजारी का सामान नहीं रखेगा और बांस नहीं लादेगा, ये तीनों कस्में उसने खाई थी। तो तीसरी कसम में तीनों कस्में कौन कौन थी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, यही तीनों ऑप्शन दिया गया है और जो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया था ये इसमें नहीं है। अगले क्वेश्चन पे बात करें, अगला जो प्रश्न है पूछा जा रहा है कि क्या स्त्री होना कोई पाप है? उपयुक्त संवाद किस कहानी से संबंध है? धुलाई वाली, आकाशदीप, लाल पान की बेगम, परिंदे। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है आकाशदीप। अगला प्रश्न है, बचन सिंह सिहर सा गया और उसके हाथों की अभ्यस्त निठुराई को जैसे किसी मानवीय कोमलता ने धीरे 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 से छू लिया। उपयुक्त कथन किस कहानी का है? अमृतसर आ गया, सिक्का बदल गया, राजा निर्वंशिया उसने कहा था। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, राजा निर्वंशिया नाम की कहानी से इस कथन को लिया गया है। ये बचन सिंह सिहर सा गया और उसके हाथों के अभ्यस्त निठुराई को जैसे किसी मानवीय कोमलता ने धीरे से छू लिया था। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सोलह, पूछा जा रहा है कि गैंग्रीन की मालती बचपन में कैसी लड़की थी? गैंग्रीन की मालती बचपन में कैसी लड़की थी? सरल और शांत लड़की, उद्धत और चंचल लड़की, पुस्तकें पढ़ने की शौकीन लड़की, चोरी से क्लास से भागने वाली लड़की। इसमें से हमें सही विकल्प चुनना है। तो नीचे कूट दिया गया है, उन कूटों के आधार पर हमें बताना है कि वो कैसी लड़की थी। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन बी और डी। ठीक है, बी और डी, उद्धत और चंचल लड़की थी, चोरी से क्लास से भागने वाली लड़की थी, यानी कि बी और डी वाला जो ऑप्शन होगा वो इसमें सही होगा। इस तरीके से इसका जो सही जवाब है ऑप्शन तीसरा है। तो आप देख रहे हैं कि बदलते हुए पैटर्न पे किस तरीके से सवाल पूछे जा रहे हैं। कभी-कभी सीधे-सीधे सवाल पूछे जा रहे हैं, कभी-कभी इसमें कूट भी दिया जा रहा है।
अगला प्रश्न है कि सर्वसुख नामक अग्रवाल बनिया की कथा किस उपन्यास में उल्लिखित है? देवरानी जेठानी की कहानी, वामा शिक्षक, भाग्यवती, निस्सहाय हिंदू। तो सर्वसुख नामक अग्रवाल बनिया की कथा देवरानी जेठानी की कहानी नामक उपन्यास में लिख वर्णित है। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है हिंदी में नावेल के अर्थ में उपन्यास पद का प्रथम प्रयोग किसने किया था? महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण श्रीवास्तव, बालकृष्ण भट्ट। तो हिंदी में नावेल के अर्थ में उपन्यास का सबसे पहले प्रयोग भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया था। ऑप्शन दूसरा इसमें सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि तलाकशुदा माता पिता की संतान की मानसिकता पर आधारित उपन्यास है। महाभोज, अंधेरे बंद कमरे, आपका बंटी, शेखर एक जीवनी। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन तीसरा है, आपका बंटी नामक जो उपन्यास है उसमें माता पिता की संतान, तलाकशुदा माता पिता की संतान की मानसिकता पर आधारित उपन्यास लिखा गया है। अगला प्रश्न है जो कि कोटेशन के तौर पर पूछा जा रहा है कि अफ्रीका में रंग भेद तथा उपनिवेशवादियों की स्थानीय और भारतीय मूल के निवासियों के प्रति घृणा और क्रूरता का मार्मिक चित्रण किस उपन्यास में किया गया है? पहला गिरमिटिया, जुगलबंदी, परिशिष्ट, तीसरी सत्ता। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन पहला है कि पहला गिरमिटिया नामक उपन्यास में अफ्रीका में रंग भेद तथा उपनिवेशवादियों की स्थानीय और भारतीय मूल के निवासियों के प्रति घृणा और क्रूरता का मार्मिक चित्रण किया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास ऐतिहासिक सांस्कृतिक उपन्यास नहीं है? बाण भट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा, टेढ़े मेढ़े रास्ते, वैशाली की नगरवधू। तो इसमें हमें बताना कि कौन सा ऐतिहासिक सांस्कृतिक उपन्यास नहीं है। सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, टेढ़े मेढ़े रास्ते। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस कहानी में नौकरी के सिलसिले में बाहर रहने के कारण गजाधर बाबू की लंबी अनुपस्थिति उन्हें परिवार के ढांचे से बाहर कर देती है? तो जैसे ही गजाधर बाबू का नाम आया आप सभी के दिमाग में वापसी नाम की कहानी आगे होगी। इस तरीके से इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि भीष्म साहनी कृत तमस उपन्यास का कथानक किन मुख्य विषयों पर केंद्रित है? विभाजन की त्रासदी, सामाजिक विषमता, स्त्री विमर्श, सांप्रदायिक विद्वेष। और इस पे फिर कूट दिया गया है कि कौन सा कूट इसमें सही है, ए और डी, ए और बी, बी और सी, सी और डी। तो इसका जो सही जवाब है पहला ऑप्शन यहाँ पर है कि विभाजन की त्रासदी है और फिर सांप्रदायिक विद्वेष है, यानी कि ए और डी ऑप्शन इसमें सही है। इस तरीके से पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो रहा है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि प्रेमचंद की किन कहानियों में देशी रियासतों के राजाओं का चरित्र और वहां चलने वाली राजनीतिक गतिविधियों का वर्णन मिलता है। रियासत का दर दीवान, पंच परमेश्वर, सरचंद शतरंज के खिलाड़ी, बड़े भाई साहब। और यहाँ पर भी कूट दिया गया, उस कूट के आधार पर हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही है। तो इसका जो सही जवाब है कि रियासत का दीवान और शतरंज के खिलाड़ी, ये जो दो कहानियाँ हैं यानी कि ए और सी, ये दो कहानियाँ प्रेमचंद की देशी रियासतों के राजा का चरित्र वहाँ प्रस्तुत करती हैं, जो कि वहाँ चलने वाली राजनीतिक गतिविधियों से प्रभावित रहीं। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से दलित जीवन पर आधारित उपन्यास है। दलित जीवन पर आधारित उपन्यास कौन सा है? ऑप्शन दिया गया है धरती धन अपना, ठीकरे की मंगनी, कठ गुलाब, यथा प्रस्तावित। तो इसका जो सही जवाब है कि दलित जीवन पर आधारित उपन्यास है। नीचे कूट दिया गया है कि ए और बी, ए और डी, सी और डी, बी और डी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा है ए और डी। तो ए और डी हम देख लेते हैं कि कौन कौन सा है। धरती धन अपना और यथा प्रस्तावित, जो दोनों उपन्यास है ये दलित जीवन पर आधारित हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से विदेशी परिवेश पर आधारित कौन से उपन्यास नहीं है। अभी ऊपर आपने देखा था कि विदेशी परिवेश पर आधारित कुछ उपन्यास पूछे गए थे, यहाँ पर पूछा गया कि नहीं है। परिशिष्ट, चक्रव्यूह, वे दिन, सफर के साथी। ठीक है, तो इसका जो नीचे कूट दिया गया है कि ए और सी, ए और बी, बी और सी, ए और डी। तो बदलते हुए पैटर्न पर आप देख रहे हैं कि कभी-कभी सीधे-सीधे, कभी-कभी कूट के आधार पर सवाल यहाँ पर पूछे जा रहे हैं। तो इसका जो सही जवाब है कि विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित उपन्यास नहीं है, ए और बी। ठीक है, परिशिष्ट और चक्रव्यूह नाम के जो उपन्यास हैं ये विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित नहीं है। बाकी वे दिन, सफ़र के साथी दोनों उपन्यास विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित हैं। अगला प्रश्न है, लाला ब्रजकिशोर और मुंशी चुन्नीलाल निम्नलिखित में से किस उपन्यास के पात्र हैं? भाग्यवती, रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी, परीक्षा गुरु। तो लाला ब्रजकिशोर और मुंशी चुन्नीलाल का जो संबंध है वो परीक्षा गुरु नामक उपन्यास से है। ऑप्शन चौथा इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि आधुनिक ईरान की पृष्ठभूमि पर रक्त रंजित क्रांति का चित्रण निम्नलिखित में से किस उपन्यास में किया गया है? ऑप्शन दिया गया दूसरी तरफ, लाल पसीना, सात नदियां एक समुद्र, वे दिन। तो इसका जो सही जवाब है कि आधुनिक ईरान की पृष्ठभूमि पर रक्त रंजित क्रांति का चित्रण सात नदियां एक समुंदर नामक उपन्यास में किया गया है।
अगला प्रश्न है कि करम बीबी और सरफराज निम्नलिखित में से किस उपन्यास के पात्र हैं? जिंदगी नामा, सूरजमुखी अंधेरे के, डार से बिछुड़ी बिछुड़ी यारों के यार। तो करम बीबी और सरफराज जो कि जिंदगी नामा नामक उपन्यास से संबंधित हैं। अगला जो प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि मानस का हंस उपन्यास के पात्र नहीं है। मानस का हंस जो अमृतलाल नागर द्वारा लिखा गया है, उसमें कौन सा ऐसा पात्र है जो कि नहीं है? वीरपाल सिंह, जाह्नवी, तीसरा ऑप्शन इसका सही जवाब है। बाकी जितने भी यहाँ पर नाम दिए गए हैं सब मानस का हंस उपन्यास के पात्र के रूप में है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस उपन्यास में उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल के एक कस्बानुमा गांव शिवपालगंज की कहानी वर्णित है? तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर पहला ऑप्शन राग दरबारी, जो कि उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल के एक कस्बानुमा गांव शिवपालगंज की कहानी को आधार बनाकर लिखा गया है। अगला प्रश्न है, शकुन और डॉक्टर जोशी के अंतर संबंधों पर आधारित कथानक किस उपन्यास में प्रस्तुत किया गया है? तो शकुन और जोशी के अंतर संबंधों पर आधारित उपन्यास है आपका बंटी, पहला ऑप्शन इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि प्रेमचंद कृत प्रायश्चित कहानी के पात्र हैं। तो प्रायश्चित कहानी के पात्र कौन-कौन से हैं? तो देखिए आप पाठ्यक्रम में ये कहानी वैसे लगी नहीं है, लेकिन यहाँ पर प्रश्न इस पर बन गया है। तो इस तरीके से कुछ ऐसे प्रश्न जरूर आ जाते हैं जो कि परीक्षाओं में थोड़ा सा डिफरेंट अंतर पैदा कर देते हैं। तो प्रायश्चित कहानी जो कि प्रेमचंद द्वारा लिखी गई, कौन से इसके पात्र हैं? तो यहाँ पर इसका जो सही जवाब है कि सुबोध चंद्र और मदारी लाल नाम के पात्र प्रायश्चित कहानी से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित कहानियाँ हैं मुर्दों का गांव, ठुमरी, कर्मनाशा की हार, आदिम रात्रि की महक। तो हमें बताना है कि विकल्पों के आधार पर कि कौन सी कहानियाँ जो हैं वो फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित हैं। तो इसमें जो तीसरा ऑप्शन दिया गया है कि बी और डी, यानी कि ठुमरी, आदिम रात्रि की महक, ये दोनों कहानियाँ फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा लिखी गई हैं। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि यशपाल की पर्दा कहानी के पात्र हैं हरगोविंद, बब्बर अली खां, चौधरी पीरबख्श, शेख जुम्मन। पर्दा कहानी बहुत ही फेमस कहानी रही है, लगभग सभी पाठ्यक्रमों में रहती है, सीबीएसई बोर्ड, यूपी बोर्ड और महाविद्यालयों विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम में। तो आप लोगों ने इस कहानी को ज़रूर पढ़ा होगा और आपके दिमाग में इसके पात्र भी आगे होंगे। तो इसका जो सही जवाब है कि बी और सी, बब्बर अली खां, चौधरी पीर बख्श, ये जो दोनों पात्र हैं वो इस कहानी से जुड़े हुए हैं, यानी कि दूसरा ऑप्शन इसमें सही है। अगला प्रश्न है पूछा जा रहा है कि सांप्रदायिक विद्वेष और विभाजन की त्रासदी पर आधारित उपन्यास है। इससे पहले आपने देखा कि सांप्रदायिक विद्वेष और विभाजन की त्रासदी विकल्प के रूप में आया था, लेकिन अब यहाँ पर प्रश्न ही इससे पर पूछ दिया गया कि कौन से उपन्यास हैं जो कि इन दोनों प्रवृत्तियों पर आधारित हैं। ऑप्शन दिया गया आवारा मसीहा, महाभोज, तमस, झूठा सच। और इस पे विकल्प अलग से दिया गया है कि ए और बी सही है, बी और सी सही है, ए और सी, सी और डी। तो इसका जो सही जवाब है कि सी और डी, यानी कि तमस, झूठा सच नाम के जो उपन्यास हैं वो सब सांप्रदायिक विद्वेष और विभाजन की त्रासदी पर आधारित हैं। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि तमस के उपन्य तमस उपन्यास के पात्र हैं। तमस उपन्यास के पात्र कौन कौन से हैं? ऑप्शन दिया गया कनक, रिचर्ड्स, लीजा, सेल्मा। तो हमने इस पर प्रैक्टिस भी कराया था, आप लोगों के दिमाग में वो प्रैक्टिस होगी भी। और यहाँ पर इसका जो सही जवाब है कि तमस उपन्यास के पात्र कौन कौन से हैं, तो इसका जो सही जवाब है कि बी और सी, ठीक है, यानी कि रिचर्ड्स और लीजा। और मैंने बताया भी था कि रिचर्ड्स क्या है वहाँ पर और लीजा कौन कौन से हैं, ये सब अधिकारी के रूप में हैं। तो इसका जो सही जवाब हो गया ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न है कि मन्नू भंडारी द्वारा रचित उपन्यास नहीं है। महाभोज, आपका बंटी, शैलुस, बसंती। तो यहाँ पर हमें बताना है कि मन्नू भंडारी का उपन्यास नहीं है, तो आप महाभोज तो है, आपका बंटी भी है, इस तरीके से ये दो दो ऑप्शन है सी और डी। इसका सही जवाब होगा कि जो नहीं है। तो हम ऑप्शन में देख लेते हैं, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न है, दूधनाथ सिंह द्वारा रचित कहानी संग्रह है। दूधनाथ सिंह द्वारा रचित कहानी संग्रह कौन है? ऑप्शन दिया गया धर्म क्षेत्र, कुरुक्षेत्र, खाली घर, बसंत का एक दिन, निष्कासन। और इस पर आधारित कूट भी दिया गया है कि कौन सा इसमें कूट सही है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है तीसरा, चौथा ऑप्शन इसमें सही है, ए और डी, यानी कि धर्म क्षेत्र, कुरुक्षेत्र, साथ में निष्कासन। ये दोनों जो कहानी संग्रह हैं ये सब दूधनाथ सिंह द्वारा लिखे गए हैं। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम कौन सा है? धुलाई वाली, ग्यारह वर्ष का समय, एक टोकरी भर मिट्टी, प्लेग की चुड़ैल। तो इस तरीके के प्रश्नों पर हमने एक लाइव क्लास लिया था, तो वहाँ पर आप ईयर इत्यादि देख सकते हैं। यहाँ पर मैं इसका सही जवाब बता देता हूँ कि कौन सा है। ऑप्शन दूसरा इसका सही जवाब है कि पहले टोकरी भर मिट्टी है, फिर प्लेग की चुड़ैल, फिर ग्यारह वर्ष का समय, फिर धुलाई वाली, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर दूसरा इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो ठीक कहानियों की तरह ही है, इसको भी हमने करवाया है कि उपन्यासों का सही अनुक्रम अनुक्रम वाले लाइव क्लास में। वामा शिक्षक, निस्सहाय हिंदू, भाग्यवती, देवरानी जेठानी की कहानी। तो इसमें जो विकल्प दिया गया है, पहला विकल्प जो है वो सही है, यानी कि पहले है देवरानी जेठानी की कहानी, फिर वामा शिक्षक, फिर भाग्यवती, फिर निस्सहाय हिंदू, यानी ऑप्शन पहला इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है वो भी प्रकाशन वर्ष के अनुसार कहानी संग्रहों का सही अनुक्रम पर आधारित है। वांगचू, राजा निर्बंसिया, एक और जिंदगी, यही सच है। तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर है ये भी पहला ऑप्शन है, यानी कि पहले राजा निर्बंसिया इसमें है, फिर एक और जिंदगी, फिर यही सच है वांगचू। ठीक है, तो ऑप्शन पहला इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस उपन्यास में लाला मदन मोहन के दीवान खान का वर्णन किया गया है? दीवाने खान का वर्णन, दीवान खाने का वर्णन किया गया लाला मदन मोहन के किस उपन्यास में? ऑप्शन दिया गया भाग्यवती, परीक्षा गुरु, नूतन ब्रह्मचारी, श्यामा स्वप्न। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, परीक्षा गुरु में लाला मदन मोहन का जिक्र है और उनके दीवान खाने का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस उपन्यास में बाल वयसंधि और किशोर मन के मनोवैज्ञानिक अंकन का प्रयास किया गया है? तो कौन सा उपन्यास है? शेखर एक जीवनी, त्यागपत्र, पर्दे की रानी, जयवर्धन। दिया गया सही जवाब है पहला ऑप्शन सही है, शेखर एक जीवनी, जो कि अज्ञेय द्वारा लिखा गया है और इसमें बाल वयसंधि और किशोर मन के मनोवैज्ञानिक अंकन का प्रयास किया गया है। अगला प्रश्न है, मैला आंचल उपन्यास के पात्र नहीं है। प्रशांत और कालीचरण, श्रीधर और सरस्वती, कमली और सुमिरत दास, हरगौरी सिंह और मंगला देवी। तो इसका जो सही जवाब है कि पात्र नहीं है, तो ऑप्शन दूसरा इसका सही जवाब है कि श्रीधर और सरस्वती मैला आंचल से नहीं जुड़े हैं। अगला प्रश्न है जो कि कोटेशन के तौर पर पूछा गया है कि नई कहानी आग्रहों की कहानी नहीं है, प्रवृत्तियों की हो सकती है और उसका मूल स्रोत है जीवन का यथार्थ बोध और इस यथार्थ को लेकर चलने वाला वह विराट मध्य और निम्न मध्य वर्ग है जो अपनी जीवन शक्ति से आज के दुर्दांत संकट को जाने अनजाने झेल रहा है। उपयुक्त किसका कथन है? तो ये जो ऑप्शन दिया गया है क्वेश्चन नंबर छियालीस का, इसका सही जवाब है कि ये कथन है कमलेश्वर द्वारा। अगला प्रश्न है कि माता पिता के संबंध विच्छेद से प्रभावित बालक के त्रस्त जीवन की कथा पर आधारित उपन्यास है। तो एक बार अलग ढंग से ये प्रश्न पूछा जा चुका था, जिसका सही जवाब है आपका बंटी। अगला प्रश्न है कि लक्ष्मी दासिन निम्नलिखित में से किस उपन्यास की पात्र है? तो लक्ष्मी दासिन का जैसे नाम आता है आपके दिमाग में मैला आंचल उपन्यास आ गया होगा। सही जवाब है ऑप्शन पहला। अगला प्रश्न है कि गोदान उपन्यास का होरीराम अवध प्रांत के किस गांव का रहने वाला किसान था? तो आप ऐसे प्रश्नों को न किसी किताब में, वन लाइनर किताब में पा सकते हैं, सिर्फ आप उपन्यासों को टेक्स्ट के रूप में पढ़ेंगे तो आराम से इसको आप पा सकते हैं। तो ऑप्शन जो दिया गया है उसमें सही जवाब है पहला ऑप्शन कि बेलारी गांव का रहने वाला था होरीराम, जो कि अवध प्रांत में का गांव है। ठीक है, बेलारी। अगला जो प्रश्न है पूछा जा रहा है कि राग दरबारी उपन्यास के पात्र हैं मदन मोहन और बाबू बैजनाथ, मास्टर मोतीराम और बाबू रामाधीन, मास्टर शंभू दयाल और पंडित पुरुषोत्तम दास, काशी शाह और गंडा सिंह। तो इसका जो सही जवाब है कि ऑप्शन दूसरा है कि मोतीराम और बाबू रामाधीन जो हैं वो राग दरबारी उपन्यास के पात्र के तौर पर हैं। अगला प्रश्न है कि प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि पर रचित कहानी है। प्रथम विश्व युद्ध यानी कि 1914 के आसपास में लिखी गई कहानी कौन सी है? ऑप्शन दिया गया उसने कहा था, सिक्का बदल गया, परिंदे अमृतसर आ गया है। तो इसका जो सही जवाब है पहला ऑप्शन उसने कहा था। अगला प्रश्न है विश्वविद्यालय परिसर के जीवन पर आधारित उपन्यास हैं। परिशिष्ट, चक्रव्यूह, अपने अपने चेहरे, धूप छाई रंग। तो चार उपन्यास दिए गए हैं। अब हमें बताना है कि विश्वविद्यालय परिसर पर आधारित कौन से उपन्यास हैं। ठीक है, तो, तो इसका जो सही जवाब है कि ए और बी, यानी कि परिशिष्ट और चक्रव्यूह नाम के जो उपन्यास हैं ये दोनों उपन्यास विश्वविद्यालय परिसर पर आधारित हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से स्त्री विमर्श पर आधारित उपन्यास है। समय सरगम, एक जमीन अपनी, एक चीथड़ा सुख, मुझे चाँद चाहिए। तो चार नाम दिए गए हैं, उन चारों नामों के आधार पर नीचे कूट दिया गया है, उन कूट के आधार पर हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो बी और डी इसका सही जवाब है, यानी कि एक जमीन अपनी और मुझे चाँद चाहिए, ये स्त्री विमर्श पर आधारित उपन्यास है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का जो सही जवाब है कि बी और डी। ठीक है, तीसरा ऑप्शन एक जमीन अपनी मुझे चाँद चाहिए। अगला प्रश्न है गिरिराज किशोर द्वारा रचित उपन्यास हैं जुगलबंदी, ओस की बूंद, लोग, झरोखे। तो खासतौर से गिरिराज किशोर का नाम देकर यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, तो उनके उपन्यास कौन-कौन से हैं? तो विकल्प भी दिया गया है नीचे। तो इसका जो सही जवाब है ए और सी। क्वेश्चन नंबर चौवन का जो सही जवाब है ए और सी, यानी कि जुगलबंदी और लोग नामक जो उपन्यास है ये गिरिराज किशोर द्वारा लिखे गए हैं।
अगला प्रश्न है, निर्मल वर्मा की कहानियों की दुनिया है हताश और आत्मपरक नायकों की, अकेलेपन और अलगाव की, प्रतिरोध और विद्रोह की, राष्ट्रीय चेतना की। तो हमें बताना है कि कौन सा ऐसे विकल्प है जो कि निर्मल वर्मा की कहानियों से जुड़ा हुआ है। तो सही जवाब है ऑप्शन ए और बी, हताश और आत्मपरक नायकों की, अकेलेपन और अलगाव की। ए और बी ऑप्शन सही है, यानी कि दूसरा नंबर का जो ऑप्शन है वो सही है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है झूठा सच उपन्यास के पात्र हैं तारा जयदेव, रणबीर देवव्रत, सोमराज रावत, सपन बाबू, शनिचर। ठीक है, तो इसमें से हमें यहाँ पर देखिए नाम गलत रख दिया, रूपन बाबू होना चाहिए, तो यहाँ पर गलत लिखा गया है। तो झूठा सच उपन्यास के पात्र कौन से हैं? सही जवाब है तारा जयदेव, सोमराज और रावत, यानी कि ए और सी वाला जो ऑप्शन है वो सही है, इसमें पहला ऑप्शन ही सही है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि जगदीश चंद्र द्वारा रचित उपन्यास है धरती धन अपना, यथा प्रस्तावित, किस्सा गुलाम, मुट्ठी भर कांकर। तो धरती धन अपना जो कि जगदीश चंद्र द्वारा पहले से ही लिखा गया है। एक और उपन्यास है जो कि कूट के माध्यम से हमें बताना होगा कौन सा है, मुट्ठी भर कांकर, यानी कि पहला और डी, ए और डी नाम से जो ऑप्शन दिया गया वो सही है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, शिवपालगंज का चित्रण किस उपन्यास में किया गया है? शिवपालगंज का चित्रण किस उपन्यास में किया गया है? ये पिछली बार भी आया था और यहाँ पर देख रहे हैं कि अलग ढंग से पूछा जा रहा है। सही जवाब है ऑप्शन पहला, राग दरबारी। अगला प्रश्न है, स्वाधीनता प्राप्ति से पूर्व पंजाब में पैदा हुए सांप्रदायिक तनाव और उससे जुड़ी क्रूरताओं का क्रूरताओं का अंकन किस उपन्यास में किया गया है? कड़ियाँ, तमस, झरोखे, बसंती। तो इसका जो सही जवाब है कि तमस नामक उपन्यास में इसका चित्रण किया गया है। अगला प्रश्न है, बड़े आदमियों को अपनी नाक दूसरे की जान से प्यारी होगी, हमें तो अपनी नाक इतनी प्यारी नहीं, यह गोदान के किस पात्र की भावाभिव्यक्ति है? धनिया, झुनिया, सिलिया, पटेश्वरी। तो इसका जो सही जवाब है कि धनिया नाम की जो पात्र है उसका यही मानना है कि बड़े आदमियों की को अपनी नाक दूसरों की जान से प्यारी होगी, हमें तो अपनी नाक इतनी प्यारी नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस उपन्यास में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत के आर्थिक शोषण और लूट का यथार्थ चित्रण हुआ है? वामा शिक्षक, परीक्षा गुरु, नूतन ब्रह्मचारी, श्यामा स्वप्न। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, परीक्षा गुरु में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत के आर्थिक शोषण और लूट का यथार्थ चित्रण हुआ है। अगला प्रश्न है, परिंदे संग्रह में संकलित कहानियों की संख्या है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन कि परिंदे कहानी जो कि निर्मल वर्मा द्वारा लिखी गई, उसमें कुल कितनी कहानियों को कलेक्ट किया गया है? तो इसका जो सही जवाब है कि सात कहानियाँ उसमें शामिल हैं। अगर आप सभी के पास कहानी संग्रह होगा तो उसे आप चेक भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी ठुमरी कहानी संग्रह में नहीं है? तो ठुमरी जो कि रेणु की कहानी संग्रह है और इसमें हमें बताना है कि कौन सी कहानी नहीं है। तो इसका जो सही जवाब है आदिम रात्रि की महक नाम की जो कहानी है ये ठुमरी में नहीं है, खुद ये एक कहानी संग्रह के रूप में है। और बाकी आपको ध्यान रखना कि तीसरी कसम नाम की जो कहानी है वो ठुमरी में है, पंचलाइट भी ठुमरी में है और रसप्रिया भी ठुमरी में, यानी कि तीन फेमस कहानियाँ सभी ठुमरी में शामिल हैं। अगला प्रश्न है, चंद्रदेव से मेरी बातें हिंदी साहित्य की पहली कहानी थी जिसने अपने समय की राजनीति और अर्थनीति को केंद्रीय कथ्य बनाया है, किसका ये कथन है? ठीक है, तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन चौथा, भवदेव पांडे ने इस बात को कहा कि चंद्रदेव से मेरी बातें हिंदी साहित्य की पहली कहानी थी जिसने अपने समय की राजनीति और अर्थनीति को केंद्र में रखा है। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से उपन्यास अमृतलाल नागर द्वारा रचित नहीं है? अमृतलाल नागर के कौन से उपन्यास हैं जो कि उनके द्वारा नहीं लिखे गए हैं? सीमाएं टूटती हैं, एक दाना मिश्राण्य, शतरंज के मोहरे, कथा कहो उर्वशी। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब है कि ए और डी जो कि उनके द्वारा नहीं लिखी गई हैं, यानी कि अमृतलाल नागर द्वारा नहीं लिखी गए हैं। बाकी जो दोनों लिखे गए हैं बी और सी लिखे गए हैं, ए और डी नहीं लिखे गए हैं। तो सही जवाब होगा चौथा ऑप्शन। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से मैला आंचल उपन्यास के पात्र हैं कमला, शहनवाज, सहदेव मिश्र, बलभद्र नारायण। तो इसका जो सही जवाब है कि कौन से पात्र हैं, तो ए और सी। ठीक है, यानी कि कमला है और सहदेव मिश्र हैं, उपन्यास मैला आंचल से जुड़े हुए हैं सारे पात्र। अगला प्रश्न है, अज्ञेय के उपन्यासों के पात्र हैं राधिका, भुवन, सरस्वती, प्रशांत। तो ऑप्शन दिया गया है कि अज्ञेय के द्वारा लिखे गए उपन्यासों के पात्र हैं इसमें। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, बी और सी, भुवन है और सरस्वती है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि यशपाल कृत झूठा सच उपन्यास के केंद्रीय विषय कौन से हैं? विभाजन की त्रासदी, नारी की व्यवस्था और शोषण, सांप्रदायिक दंगों की भयावहता, भारत छोड़ो आंदोलन। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, ए और सी। ठीक है, विभाजन की त्रासदी और सांप्रदायिक दंगों की भयावहता। तो आपने इसी लेक्चर में देखा होगा कि कैसे अलग-अलग दृष्टिकोण से घुमा फिरा कर झूठा सच से सवाल पूछा जा रहा है, लेकिन उनकी जो विषय वस्तु है लगभग एक ही है। तो आपके दिमाग में बैठ गई होगी झूठा सच और तमस की केंद्रीय विषय वस्तु क्या रही है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से नई कहानी आंदोलन के कहानीकार हैं। नई कहानी आंदोलन के कहानीकार कौन से हैं? ऑप्शन दिया गया दूधनाथ सिंह, निर्मल वर्मा, राजकमल चौधरी, राजेंद्र यादव। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, बी और डी, यानी कि निर्मल वर्मा और राजेंद्र यादव, जो कि नई कहानी आंदोलन के कहानीकार माने जाते हैं।
अगला प्रश्न है, तीसरी कसम कहानी में चित्रित है फारबिसगंज, औराही हिंगना, चेथरिया पीर, सिरपुर बाजार। तो इसको हमें कोटेशन के थ्रू मिलाना है कि कौन सा इसमें तीसरी कहानी, तीसरी कसम कहानी में चित्रित है। तो इसका जो सही जवाब है ए और डी, यानी फारबिसगंज है और सिरपुर बाजार है। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल ने उसने कहा था कहानी के बारे में लिखा है। ये कहानी जीवन के बड़े मार्मिक रूप में होती थी, उसमें भीतर से प्रेम का एक स्वर्गीय स्वरूप झांक रहा है। दूसरी कोटि की कहानियों में एक बड़ा भारी भेद है, इसकी घटनाएं ही बोल रही हैं, पात्रों के बोलने की अपेक्षा नहीं है। तो आपने अगर हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ा होगा और उसने कहा था का प्रसंग पढ़ा होगा तो आपके दिमाग में जरूर आ गया कि ऑप्शन बी और ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो गया, यानी कि तीसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, मैत्रेयी पुष्पा के किस उपन्यास में ब्रज क्षेत्र के जीवन यथार्थ का चित्रण हुआ है? चाक, झूला, नट, अलमा कबूतरी, इदम नमम। तो कौन सा ऐसा उपन्यास है मैत्रेयी पुष्पा का जिसमें ब्रज क्षेत्र का चित्रण किया गया है, यथार्थ चित्रण किया गया है? ठीक है, तो इसका जो सही जवाब है पहला ऑप्शन चाक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तमस उपन्यास का पात्र नहीं है? तमस उपन्यास का पात्र नहीं है। रत्तो, नत्थु, रिचर्ड्स, हयात बख्श। तो इसका जो सही जवाब है रत्तो नाम का जो इसमें कैरेक्टर दिया गया है वो तमस उपन्यास से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है, पार्वती, सुखदेई, दौलत राम और छो, छोटे निम्नलिखित में से किस कथाकृति के पात्र हैं? रानी केतकी की कहानी, वामा शिक्षक भागवती, देवरानी जेठानी की कहानी। तो इसका जो सही जवाब है कि देवरानी जेठानी की कहानी में पार्वती, सुखदेई, दौलत राम और छोटे जैसे पात्रों का उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न है कि उस युवती के प्रति मेरे मन में जो प्रेम और श्रद्धा है वह ऐसी है कि अगर मैं उसकी ओर वासना से देखूं तो वासना से देखूं तो जाए। उपयुक्त संवाद किस गोदान उपन्यास के किन दो पात्रों के बीच में हुआ? उस युवती के प्रति मेरे मन में जो प्रेम और श्रद्धा है वह ऐसी है कि अगर मैं उसकी ओर वासना से देखूं तो जाए। तो किन दो पात्रों के बीच में ये बात कही गई है? तो इसका जो सही जवाब है कि मेहता और मालती के बीच में ये बात कही गई है। अगला प्रश्न है कि जगदीश चंद्र कृत उपन्यास धरती धन अपना के अंतर्वस्तु में निम्नलिखित में से किस विषय पर आधारित है? तो किस विषय पर आधारित है? आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि ये पंजाब की ग्रामीण पृष्ठभूमि में दलित जीवन की कथा पर आधारित है। अगला प्रश्न है, चंपा द्वीप किस कहानी में आया हुआ है? चंपा द्वीप का उल्लेख किस कहानी में किया गया? धुलाई वाली, पिता, आकाशदीप, गैंग्रीन। तो इसका जो सही जवाब है कि ये आकाशदीप नाम की जो कहानी है उसमें इसका उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित वाक्य किस कहानी से लिया गया है? खून का वह आखिरी कतरा जो वतन की हिफाजत में गिरे, दुनिया की सबसे अनमोल चीज़ है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, दुनिया का सबसे अनमोल रतन, जो कि प्रेमचंद द्वारा लिखित है। लक्ष्मा किस कहानी का पात्र है? तो इसका जो सही जवाब है कि लक्ष्मा जो कि कोसी का घटवार, यानी कि ऑप्शन दूसरा इसका सही जवाब होगा कि कोसी का घटवार नाम। एक जगह आप देखेंगे लक्ष्मी दासिन दिया हुआ है, वो मैला आंचल, और लक्ष्मा नाम का जो लक्ष्मा नाम की जो स्त्री पात्र है वो कोसी का घटवार में उल्लिखित है। अगला प्रश्न है, आपका बंटी उपन्यास का कथ्य है। तो आपका बंटी उपन्यास का कथ्य पहले भी प्रश्न में पूछा जा चुका है, लेकिन यहाँ पर एक बार फिर से पूछा गया है। तो आपने ऑप्शन को देखा होगा, तलाकशुदा पति पत्नी की संतान की समस्या, समकालीन राजनीतिक परिदृश्य, राजनीति में प्रविष्ट मूल्यहीनता, दाम्पत्य जीवन का विघटन। तो ए और डी इसका सही जवाब होगा, यानी कि तीसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है कि जिंदगी नामा उपन्यास में है बीसवीं शताब्दी के प्रथम पंद्रह वर्षों में पंजाब के किसानों ग्रामीणों के जीवन का चित्रण, महानगरवासी उच्च मध्यवर्गीय वृद्ध व्यक्तियों की जीवन स्थितियों का चित्रण, परिनिष्ठित हिंदी को पंजाबी प्रयोगों में आक्रांत कर दिया है, विवाहेतर संतान और उसकी स्वीकृति का प्रश्न वर्णित है। तो इसका जो सही जवाब है कि ए और सी, यानी कि बीसवीं शताब्दी के प्रथम पंद्रह वर्षों में पंजाब के किसानों ग्रामीणों के जीवन का चित्रण और परिनिष्ठित हिंदी को पंजाबी प्रयोगों में से आक्रांत कर दिया गया, यानी कि पहला ऑप्शन इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, बाणभट्ट के आत्मकथा के पात्र हैं राजकुमारी चंद्रदीधित, सुचरिता, पत्रलेखा, रितंभरा। तो इसका जो सही जवाब है कि ए और बी, यानी कि राजकुमारी चंद्रदीधिति और सुचरिता दोनों पात्र बाणभट्ट की आत्मकथा से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से गोदान उपन्यास में वर्णित गांव कौन सा है? गंगौली, सेमरी, बेलारी, मेरीगंज। तो इसका जो सही जवाब होगा कि कौन सा गांव है, तो बी और सी, यानी कि चौथा ऑप्शन सेमरी और बेलारी नाम के जो गांव हैं ये गोदान में वर्णित हैं। अगला प्रश्न है, परिंदे कहानी के पात्र हैं Richards, doctor Mukherjee, Ramdhan, mister Hubert. तो इसका जो सही जवाब होगा कि डॉक्टर मुखर्जी और मिस्टर ह्यूबर्ट नाम के जो पात्र हैं वो परिंदे कहानी से जुड़े हुए हैं, यानी कि बी और डी, तीसरा ऑप्शन इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कमलेश्वर के कहानी संग्रह हैं बिरादरी बाहर, राजा निर्बंसिया, ठसक, कस्बे का आदमी। तो हमें बताना है कि कौन सा कहानी संग्रह है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन दूसरा बी और डी, यानी कि बी और डी राजा निर्बंसिया और कस्बे का आदमी नाम का जो शीर्षक दिया गया है ये कमलेश्वर के कहानी संग्रह के रूप में जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ईदगाह कहानी के पात्र नहीं है? जुम्मन शेख, महमूद, भजन सिंह, मोहसिन। तो कौन से ऐसे पात्र हैं जो कि ईदगाह से नहीं जुड़े हुए हैं? ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, हमें बताना है कि नहीं जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है बी और डी।
बी और डी इस पात्र से जुड़े हुए हैं, यानी कि ईदगाह से जुड़े हुए हैं बी और डी, और बताना है कि कौन सा नहीं जुड़ा हुआ है। तो इसका जो सही जवाब होगा ए और सी। ठीक है, तो यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन दिया गया है वो इसका सही जवाब होगा। ए और सी नाम के जो उपन्यास इसमें पात्र दिए गए हैं वो ईदगाह से नहीं जुड़े हुए हैं, यानी कि जुम्मन शेख और भजन सिंह। ठीक है, तो इस तरीके से हमने कुल 86 ऑब्जेक्टिव प्रश्नों पर बातचीत किया जो कि सन 2018 से लेकर 2021 के बीच में कथा साहित्य के अंतर्गत पूछे गए थे। उम्मीद है कि इसमें से बहुत सारे ऐसे प्रश्नों को आप जानते रहोगे। हमने लाइव क्लास अभ्यास में भी इस पर चर्चा किया था और एक जगह इसको कलेक्ट किया जिससे कि कम समय में आप इसका रिवीजन कर सकते हैं। तो कमेंट्स कर कर ज़रूर बताएं कि आज का ये वीडियो लेक्चर आप सभी को कैसा लगा। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।